देखिए क्लास टेन का Chapter-5 है, उसका Example-2 है। क्वेश्चन में बोला गया है which of the following list of numbers form an AP, if they form an AP write the next two terms. तो यहाँ पर हमें कुछ नंबर्स की लिस्ट गिवन है। इन नंबर्स की लिस्ट में हमें ये देखना है कि इनमें से कौन-कौन जो है AP बन रही है। अगर AP बन रही है तो हमें आगे की टू टर्म्स भी उसकी फाइंड करनी है। तो जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है 4, 10, 16 और, अ, 22 एंड सो ऑन। हमें यहाँ पर ये देखना है कि ये AP बन रही है या नहीं। तो जब हम ये देखते हैं कि AP बन रही है या नहीं, तो उसके लिए हमें जो नंबर की जो हमें लिस्ट गिवन है उसका उन उसकी टर्म्स के बीच का डिफरेंस देखना पड़ता है कि उनकी उसकी टर्म्स के बीच का जो डिफरेंस है वो एक जैसा आ रहा है या नहीं। और डिफरेंस, अ, देखने के लिए हम क्या करते हैं, जो दूसरे नंबर की टर्म होती है, ये पहले नंबर की टर्म को ए वन बोलते हैं, दूसरे नंबर की टर्म को ए टू, ये ए थ्री और ये फोर। तो सबसे पहले क्या करते हैं, ए टू में से हम ए वन को माइनस करेंगे। ए टू हमारे पास कितना है 10 और ए वन हमारे पास कितना है 4। तो 10 में से 4 जाएगा तो 6 आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से अब जब हम इसको आगे लेकर के चलेंगे तो यहाँ पर उसके बाद अब हम निकालते हैं A three minus A two. पहले हमने निकाला A two minus A one तो वो आया 6। अब हम निकालेंगे A three minus A two. A three कितना हो जाएगा 16 और माइनस ए टू कितना आ जाएगा हमारे पास 10। तो 16 में से 10 अगर चला गया तो कितना बचेगा 6। इसी तरीके से फिर उसके बाद अब हम निकालते हैं A four minus A three. A four कितना है 22 और माइनस ए थ्री कितना है हमारे पास 16। 22 में 16 चला गया तो 6 बचेगा। अब यहाँ पर आप ये देखें कि इन सब इन सारी की सारी जो टर्म्स थी उनके बीच का जो डिफरेंस है वो इक्वल आया है। अगर डिफरेंस अगर इक्वल आ जाए तो वो जो लिस्ट लिखी हुई है नंबर्स की वो AP बन जाती है, यानी कि वो AP ही होती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे it is AP, it is AP। अब अगर ये AP है तो हमारे पास चार टर्म तो हैं, आगे की टू टर्म यानी कि पांचवी टर्म और छठी टर्म हमें यहाँ पे निकालनी पड़ेगी। अब कोई सी भी टर्म निकालने के लिए, AP की कोई भी टर्म निकालने के लिए हमें दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। एक तो कॉमन डिफरेंस की, जितना उनके उसकी टर्म्स के बीच में डिफरेंस है उसकी, और दूसरा जो है जो फर्स्ट टर्म होती है उसकी। तो अगर हम बात करते हैं तो इनकी टर्म्स के बीच का जो डिफरेंस है वो कितना है 6 6 6 है। तो इस तरीके से जो आएगा वो कॉमन डिफरेंस यानी कि डी आएगा, और डी कितना हो जाएगा यहाँ पर हमारे पास 6। और उसके बाद जो ए है, ए हमारे पास कैसे पता चलता है, जो फर्स्ट टर्म होती है फर्स्ट टर्म को हम ए बोलते हैं। तो ए कितना है हमारे पास 4। अब हमारे पास डी और ए है। जब हमारे पास डी और ए आ गया तो अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम कोई भी टर्म निकाल सकते हैं। हमें निकालनी है ए फाइव, तो ए फाइव का फॉर्मूला होगा ए प्लस फोर डी ए कितना है हमारे पास फोर और प्लस में फोर इंटू डी कितना है हमारे पास सिक्स, तो फोर यहाँ पर आ जाएगा, प्लस में फोर सिक्स ट्वेंटी फोर और ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट। तो हमारे पास जो पाँचवें नंबर की टर्म थी वो ट्वेंटी एट आ गई। अब ए सिक्स निकालेंगे, ए सिक्स का फॉर्मूला क्या होता है ए प्लस फाइव डी, ठीक है। जो भी यहाँ पर टर्म निकालनी होती है ए तो सब में आएगा, प्लस में इस नंबर में से एक कम करके डी के साथ आ जाता है, ठीक है। अब ए कितना है हमारे पास, ए फोर है, प्लस में फाइव इंटू डी कितना है हमारे पास, डी है हमारे पास सिक्स, ठीक है। तो फोर प्लस पाँच छंग तीस, तो ये हो जाएगा थर्टी फोर। तो ये हमारे पास आगे की जो टू टर्म्स थी वो भी आ चुकी हैं, ये इसका आंसर आ जाएगा। अब देखिए इसका सेकंड पार्ट देख लेते हैं। सेकंड पार्ट को भी एपी चेक करने के लिए कि एपी है यानी क्या करेंगे हम, A two minus A one करेंगे। ए टू कितना है हमारे पास माइनस वन और माइनस ए वन हमारे पास कितना है वन, तो दोनों माइनस माइनस के अगर हैं तो ऐड होंगे, साइन माइनस का आएगा तो यहाँ पर आया माइनस टू। अब हम क्या करेंगे, A three minus A two करेंगे। ए थ्री कितना है माइनस थ्री और माइनस ए टू कितना है माइनस वन। अब देखिए अगर फॉर्मूले में भी माइनस है, मतलब यहाँ पर भी माइनस आ रहा है और ए टू की वैल्यू में भी माइनस है, तो माइनस प्लस बन जाएगा ये वाला। तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास माइनस थ्री प्लस वन, तो ये आ जाएगा माइनस के टू। तो हमने देखा दोनों अभी इक्वल आ गए। अभी हम यहाँ पर रुकेंगे नहीं, अब हम देखेंगे A four minus A three. A four कितना है माइनस फाइव और माइनस ए थ्री कितना है माइनस थ्री, माइनस यहाँ पर भी है और माइनस इसकी वैल्यू में भी है तो प्लस थ्री आ जाएगा। और यहाँ पर माइनस फाइव प्लस थ्री तो कितने बचेंगे माइनस टू। तो हमने यहाँ पर देखा कि इनके बीच का जो डिफरेंस है वो इक्वल आ गया। अब जब बीच के डिफ-, बीच इनके बीच का डिफरेंस अगर इक्वल होता है तो हम कह सकते हैं कि वो जो है एक एपी है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे it is AP, it is AP, ये एक एपी है। और जब ये एपी है तो क्वेश्चन में हमसे बोला गया था कि आगे की टू टर्म्स भी हमें फाइंड करनी है। अब जब आगे की टू टर्म्स हम यहाँ पर फाइंड करेंगे तो उसके लिए हमें ज़रूरत पड़ती है ए और डी की। तो आपको मालूम है इस तरीके से जो निकल के आता है डी, जिसको हम कॉम-, जो कि ड-, कॉमन डिफरेंस होता है वो हमें यहाँ से मिल जाता है जो इस तरीके से निकल के आया है। और ए क्या हो जाता है, जो इसमें जो फर्स्ट टर्म होती है वो ए हो जाती है। अब हम निकालेंगे एक दो तीन चार, चार टर्म तो दे रखी हैं, तो आगे की टू टर्म्स निकालने के लिए पांचवी और छठी टर्म चाहिए हमें। तो ए फाइव, ए फाइव का फॉर्मूला क्या होगा ए प्लस फोर डी। तो ए हमारे पास कितना है वन और प्लस में फोर इंटू डी कितना था हमारे पास माइनस टू, तो यहाँ पर आ जाएगा वन और फोर टू फोर टू ज़ा एट और यहाँ पर आ जाएगा माइनस के सेवन, तो ये कितना आ जाएगा ए फाइव। ए फाइव की वैल्यू हमारे पास ये आ चुकी है। अब हम क्या करेंगे ए सिक्स, ए सिक्स जब निकालेंगे तो ए प्लस फाइव डी होगा। ए कितना है हमारे पास, ए है वन और प्लस में फाइव इंटू डी कितना है हमारे पास, डी है माइनस टू और ये वन आ जाएगा, प्लस माइनस की मल्टीप्लाई माइनस फाइव टू ज़ा कितना आ जाएंगे टेन, और यहाँ पर देखेंगे अगर हम तो ये आ जाएगा माइनस के नाइन। तो जो ए सिक्स है उसकी वैल्यू आ चुकी है माइनस के नाइन।
ये इसका आंसर आ जाएगा। देखिए जो इसका थर्ड पार्ट है उसमें आ, लिखा हुआ है minus two two minus two two minus two and so on, इस तरीके से चलता चला जा रहा है। अब हमें इसको भी चेक करना है कि ए पी होगी या नहीं, तो हम क्या करेंगे, वही चीज़ कि A two minus A one निकालेंगे। ए टू कितना है टू और माइनस ए वन कितना है माइनस टू। अब देखिए माइनस फॉर्मूले में भी था और ए वन की वैल्यू में भी है, तो ये माइनस प्लस बन जाएगा प्लस टू, तो यहाँ आ जाएगा फोर। अब हम निकालेंगे A three minus A two, A three कितना है माइनस टू और माइनस ए टू कितना है टू माइनस का। अब माइनस माइनस दोनों जो है प्लस हो जाते हैं, साइन माइनस का आता तो माइनस फोर आया। अब आप यहाँ पर ये देखें कि ये तो आया था फोर और ये आया है माइनस फोर, तो ये दोनों इक्वल नहीं होते हैं। जब ये दोनों ही इक्वल नहीं है तो इसका मतलब इनके बीच का डिफरेंस इक्वल नहीं है, और जब डिफरेंस इक्वल नहीं है तो ये ए पी नहीं होगी। तो it is not A P, it is, it is not A P. और जब ये ए पी नहीं है तो हम आगे की टू टर्म्स भी यहाँ पर नहीं निकालेंगे, ये इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए जो फोर्थ पार्ट है इसका, उसमें one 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 two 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 three three three. अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले A two minus A one निकालेंगे। ए टू कितना है वन और माइनस ए वन कितना है वन, तो वन में से वन गया ज़ीरो, ठीक है। अब A three minus A two निकालेंगे, ए थ्री भी कितना है वन और माइनस ए टू भी कितना है वन। यहाँ पर भी हमने जो है जब डिफरेंस को निकाला, वन में से वन गया ज़ीरो आया, दोनों बराबर आ गए, मगर अभी इन्हीं के बेस पे हम ये नहीं बोलेंगे कि ए पी है। फिर अभी हमें आगे देखना पड़ेगा A four minus A three. A four अगर हम देखते हैं तो टू है और माइनस ए थ्री कितना है हमारे पास वन, तो टू में से वन गया तो वन आया। तो आप यहाँ पर ये देख लीजिए ये अलग-अलग आ गए। अगर जितने भी नंबर्स गिवन हैं अगर उन सब के बीच का डिफरेंस इक्वल नहीं आता है तो हम कह देंगे कि वो ए पी में है ही नहीं, ठीक है। तो अब जो है हमें पता चला यहाँ पर ज़ीरो, यहाँ पर ज़ीरो, यहाँ पर वन, तो अब क्या होगा, it is not A P. तो यहाँ पर हम लिख देंगे it is not A P, ये इसका आंसर आ जाएगा।